मुस्कान मुस्कान हमारी आइडेंटिटी होती है। जब भी हम किसी से मिलते हैं तो शायद हमारी मुस्कान से वो हमें याद रखता है। लेकिन क्या करें जब हमारे दांत टेढ़े मेढ़े हो या फिर आ, पीले हो या फिर आ, आगे हो या फिर पीछे हो, ये दांत होते हैं जिसको आ, हम Orthodontic ट्रीटमेंट से ठीक कर सकते हैं। Hello, my name is doctor Samidhaa Patil, cosmetologist and implantologist. Orthodontic treatment क्या होती है? अब ये होती है जहाँ पे हम braces या फिर अलाइनर्स यूज़ करते हैं आपके टेढ़े मेढ़े दांत को सीधे करने। अब braces भी होते हैं जिसमें बहुत सारे types होते हैं। braces तार ही होती है, जैसे मेटल्स होते हैं स्टेनलेस स्टील के, वो हम दांतों पे बिठाते हैं, Orthodontic स्पेशलिस्ट होते हैं और जिसके फोर्स के कारण हम दांत की मूवमेंट्स कर सकते हैं। दांत को अगर बहुत अंदर है तो हम उसको आगे ले सकते हैं, अगर दांत बाहर है तो हम उसको अंदर ले सकते हैं। उसके कुछ फोर्सेस होते हैं जो हम एक्टिवेशन बोलते हैं, हम एक्टिवेट करते रहते हैं। अब braces के types में होते हैं metal, जिसकी रेंज होगी प्राइस की आपको 25 से तीस हज़ार के बीच में आपको हो जाएगी। आ, उसके बाद होते हैं ceramic braces, जो दांत के कलर के होते हैं, जो दिखने में नहीं एकदम से पहचान में आते हैं, metal के braces पहचान में आ जाएंगे। और तीसरे जो टाइप के होते हैं वो लिंगुअल braces होते हैं, जो दांत के पीछे से लगाए जाते हैं ताकि आप जब भी हंसे या फिर किसी से बात करें तो वो दिखे ना। अब ये तीन टाइप्स के braces तो होते हैं, लेकिन आ, इसका हमको प्राइस के हिसाब से वो थोड़े डिफरेंट होते हैं। जो metal के braces थे जो पच्चीस से तीस हज़ार थे, ceramic braces उसी टाइप के होते हैं, लेकिन दांत के कलर के होने के कारण पैंतीस हज़ार से चालीस हज़ार तक उसका खर्चा हो सकता है। और जो लिंगुअल braces है, जो बिल्कुल दिखाई नहीं दे रहे, जो दांतों के पीछे से है, उसका हमको साठ हज़ार के ऊपर ही खर्चा जाता है। अब ये braces तो हम पहन लिए, लेकिन इसको टाइम कितना लगता है? जैसे braces पहने तो कॉमनली ट्रीटमेंट्स होती है एक से डेढ़ साल चलने वाली, एक से डेढ़ साल आपको ट्रीटमेंट करनी पड़ती है, हर महीने आपको डेंटिस्ट के यहाँ विजिट करनी पड़ती है और braces को एक्टिवेशंस करनी पड़ती है। फिर डेंटिस्ट धीरे धीरे देखता है कि कैसी इंप्रूवमेंट्स हो रही है, कैसी मूवमेंट्स हो रही है, फिर नेक्स्ट एक्टिवेशन वो अगले महीने में करता है। ऐसे हमको एक से डेढ़ साल ट्रीटमेंट चलती है। ट्रीटमेंट होने के बाद भी ऐसा नहीं है कि braces निकल गए और अभी आप ठीक हो गए। उसके बाद एक रिटेनर फेज़ होता है, उस फेज़ में हमको एक रिटेनर प्लेट दी जाती है जो हमको कम से कम तीन से छः महीने तक पहननी पड़ती है, ताकि जो ट्रीटमेंट एक डेढ़ साल तक चली है, जिसको हमको रखना है, जिसको उसको रिटेन करके रखना है, तो रिटेनर्स यूज़ किए जाते हैं। तो इस तरह braces अगर आप यूज़ कर सकते हो तो आपको डेढ़ से दो साल का एक स्पैन देना पड़ता है। अब ये braces हम कौन सी उम्र में पहन सकते हैं? तो ये उम्र की बारह साल के शुरू कर सकते हैं या चालीस साल तक हम यूज़ कर सकते हैं। जो तीस साल की ऊपर उम्र के ऊपर के जो लोग हैं उनको हमको थोड़े से टेस्ट करने पड़ते हैं कि हम braces दे सकते हैं या नहीं, जिसको बोलते हैं हमको उनके मसूड़ों की और उनके बोन की हेल्दीनेस देखनी पड़ती है। अगर वो हेल्दी है तो हम braces इन उम्र में भी हम braces लगा सकते हैं। अब इसमें एक दूसरा एडवांस टेक्नोलॉजी है जिसको बोलते हैं अलाइनर्स। अलाइनर्स क्या होते हैं? अब अलाइनर्स ये होते हैं कि जो ट्रांसपेरेंट होते हैं, हम दांत में डायरेक्ट बिठा सकते हैं। जो braces थे वो फिक्स थे, जिसको हम निकाल नहीं पा रहे थे, लेकिन अलाइनर्स जो होते हैं वो रिमूवेबल होते हैं। हम पेशेंट अपने हाथों से उसको रिमूव कर सकता है, उसके हाथों से उसको सफाई भी कर सकता है और जब उसको चाहिए वो उसको अपने आप पहन भी सकता है। खाने का खाना खाने के समय हम उसको निकाल भी सकते हैं। लेकिन braces में थोड़ा सी वो तकलीफ होती है, हमको फुल टाइम उसको पहनना पड़ता है। इसलिए braces का डिसएडवांटेज थोड़ा सा है कि उसको क्लीनलीनेस हाइजीन आपको बहुत ध्यान रखना पड़ता है। विजिट्स डेंटिस्ट की आपको टाल नहीं सकती। और कभी-कभी braces में थोड़ा सा कभी कुछ हार्ड खाने में या फिर कुछ हम रिस्ट्रिक्शंस देते हैं, अगर आप गलती से कुछ खा लो तो वो टूट भी सकते हैं, फिर आपको डेंटिस्ट को विजिट करना ज़रूरी है। अलाइनर्स का फ़ायदा ये है कि आपको रिमूवेबल होने के कारण आप अपनी मर्ज़ी से निकाल सकते हैं और पहन सकते हैं, लेकिन हम एडवाइस करते हैं कि दिन में बीस से बाईस घंटा आपको अलाइनर्स पहन के रखना पड़ता है। जितना ज़्यादा आप अलाइनर्स पहनोगे उतना आपका टाइम पीरियड कम होता है। जो braces के ट्रीटमेंट में डेढ़ साल लग सकता है, अलाइनर्स के ट्रीटमेंट में वो हम ट्रीटमेंट स्पैन कम कर सकते हैं। जितना ज़्यादा आप पहनोगे तो शायद डेढ़ साल की ट्रीटमेंट एक साल में भी हो जाए। लेकिन दोनों ट्रीटमेंट, भले ही आप braces यूज़ करो या फिर अलाइनर्स, दोनों में रिटेनर फेज बहुत ज़रूरी है, जो तीन से छः साल का है, जो मैंने पहले ही बताया है। तो दोनों ट्रीटमेंट अपनी जगह पे बहुत अच्छी है, जिस जैसे आप कंफर्टेबल हैं हम वो ट्रीटमेंट कर सकते हैं। अब ये हो गए जो फिक्स ट्रीटमेंट है जिसकी टाइम स्पैन भी एक डेढ़ साल का मैंने बताया। लेकिन अगर ऐसे पेशेंट्स हमारे पास होते हैं जिनको कहीं जाना है या फिर जिनकी शादी है, वो एक डेढ़ साल नहीं दे सकते braces में और उनके दांत उनको सीधे करने हैं, या फिर कुछ पेशेंट्स, कुछ स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जिनको इंडिया के बाहर ट्रैवल करना है, जो इंडिया में एक डेढ़ साल नहीं है, आज आए हैं, उनको दो महीने बाद जाना है फिर से, तो उनको braces की ट्रीटमेंट कैसे करें? तो इस इसमें हम क्विक ट्रीटमेंट होती है जो है स्माइल डिज़ाइनिंग की ट्रीटमेंट, जो कुछ केसेस में हम कर सकते हैं जहाँ पे सामने के दांत अगर आपके आगे पीछे या फिर आड़े टेढ़े हैं तो हम स्माइल डिज़ाइनिंग करते हैं। स्माइल डिज़ाइनिंग मतलब जो दांत है उसको हम थोड़ा हल्का अलग शेप देके विनियर्स लगाते हैं। विनियर से बहुत पतली दांत की लेयर्स बनती है लिथियम डाइसिलिकेट डाइसिलिकेट के मटेरियल से, जो हम दांतों के ऊपर चिपका सकते हैं। इससे आपके टेढ़े मेढ़े दांत का शेप हम ठीक करके आपको दे सकते हैं। तो इसका ट्रीटमेंट एक तीन से चार चार दिन में हो जाएगा और आप वो डायरेक्ट लगा के आप आगे के आपके जो भी आपका शादी है या फिर आपके एजुकेशन के लिए आप अब्रॉड जा रहे हैं तो ये क्विक ट्रीटमेंट हो सकती है। और इसका खर्चा थोड़ा सा ज़्यादा है, जो हर टूथ के पीछे आपको दस से बारह हज़ार लगता है और इसका जो लाइफ स्पैन ड्यूरेशन है वो काफ़ी अच्छा माना गया है। ये आपको अगर आप अच्छे से ढंग से उसकी ख्याल रख रहे हो, हाइजीन मेंटेन कर रहे हो, तो आपको ये लाइफ टाइम भी चल सकते हैं। तो इस तरह हम मैंने आपको तीन तरीके बताए जिससे आपके आड़े टेढ़े दांत या फिर जो दांत आपको अच्छे नहीं लग रहे स्माइल करते समय, हम उसको ठीक कर सकते हैं। Thank you.